हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? I hope सारे के सारे बच्चे एकदम बढ़िया होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, अपने घरों में सुरक्षित होंगे। तो बच्चों आज आपकी रुचि में हम लेकर के आए हैं विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव का ONE SHOT RIVISION। ये चैप्टर आपको बहुत टफ लगता है, पर बच्चों आज मैं आपको बहुत ही आसान तरीके से समझाऊंगी और बहुत ही कम समय में हम लोग इस पूरे के पूरे चैप्टर को समझेंगे डायग्राम्स के माध्यम से, कुछ वीडियो क्लिप्स के माध्यम से, है ना। तो बेटा जी बस ये वीडियो जो है आप देख लो और आपको ये चैप्टर पूरा का पूरा कंप्लीट हो जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं और शुरुआत हम करेंगे चुंबकीय बल रेखाओं से। तो यदि हम किसी चुंबक के पास किसी दिक् सूची को रख दें तो ये क्या होती है बच्चों, विचलित होती है। अच्छा, इसका रीजन क्या है बेटा? इसका असली रीजन ये है कि दिक्सूचक जो सुई है वो खुद भी एक क्या है, छड़ चुंबक है। और यदि कोई चुंबक किसी चुंबक के पास रखा जाएगा तो क्या होगा, उस पर बेटा जी आकर्षण या प्रतिकर्षण बल लग रहा होगा। हमें पता है कि चुंबक के जो समान सिरे होते हैं वो क्या कर रहे होते हैं, एक दूसरे को प्रतिकर्षित कर रहे होते हैं, विपरीत सिरे एक दूसरे को आकर्षित कर रहे होते हैं। तो यदि हम दिक् सूची को चुंबक के पास रखते हैं तो ये क्या होगी बेटा, विचलित होगी। तो बेसिकली हम इसका जो विचलन का जो एक रास्ता है उसको ही हम क्या कह रहे हैं, चुंबकीय रेखाएं कह रहे हैं। और जो ये रास्ता है बच्चों वो कैसा है, वक्र है, यानी कि बेटा जी मुड़ा हुआ है ना, सीधा सीधा नहीं है। तो हम क्या कहते हैं कि भाई जो चुंबकीय रेखाएं हैं वो क्या है, चुंबकीय सुई के चलने का रास्ता है जो कि एक वक्र रेखा है। साथ ही साथ बच्चों जो ये रेखाएं होती हैं वो कैसी होती हैं, आभासी होती हैं, यानी काल्पनिक होती हैं, वास्तविक में कोई रेखा नहीं होती है। तो चुंबकीय बल रेखाएं आभासी या काल्पनिक होती हैं। बच्चों इनके गुण पेपर में बहुत ज्यादा पूछे जाते हैं, तो उनको जरा ध्यान सुनिएगा। बच्चों हमने देखा कि जो हमारी बल रेखाएं हैं वो चुंबक के एक सिरे से निकल रही हैं, दूसरे सिरे में प्रवेश कर रही हैं, यानी कि जो चुंबकीय रेखा है वो क्या कर रही होंगी, चुंबक के एक सिरे से निकल करके दूसरे सिरे में प्रवेश कर रही होंगी। साथ ही साथ बच्चों ये पूरा पूरा बंद रास्ता बनाती हैं। तो हम इस प्रकार से बच्चों ये कह सकते हैं, तो बच्चों ये कहना बहुत ही सही होगा कि चुंबक के बेटा बाहर रास्ता कैसा होगा, चुंबक के बाहर ये दिशा होगी एन से एस, और बेटा अंदर क्या होगा, तो चुंबक के अंदर चुंबकीय रेखाओं की बेटा दिशा होती है एस से एन। साथ ही साथ बच्चों अगर आप देख पा रहे हो तो चुंबक की जो सिरों पर रेखाओं की संख्या है वो सबसे ज्यादा है, क्योंकि भाई रेखाएं इस एक सिरे से निकल रही हैं, दूसरे सिरे में प्रवेश कर रही हैं। तो जहां पर रेखाओं की संख्या सबसे ज्यादा होती है हम कहते हैं वहां पर चुंबकीय क्षेत्र प्रबल है, यानी कि स्ट्रांग है। इसलिए हम कहते हैं कि चुंबक के सिरों पर सबसे ज्यादा चुंबकीय क्षेत्र होता है। बच्चों इसके अलावा अगर आप देख पा रहे हो तो चुंबक से दूर जाने पर रेखाओं की संख्या घट रही है। इसका बेटा मतलब क्या है कि चुंबकीय जो रेखा है उनकी संख्या घट रही है चुंबक से दूर जाने पर। हम कह सकते हैं कि चुंबकीय क्षेत्र क्या हो रहा है, कमजोर होता है, या कह सकते हैं चुंबकीय क्षेत्र दुर्बल होता है चुंबक से दूर जाने पर। बच्चों अगर आप एक चीज और देख पा रहे हो तो चुंबकीय रेखाएं निकल तो बहुत सारी रही हैं, पर कोई भी दो रेखाएं एक दूसरे को काट नहीं रही हैं, यानी कभी भी दो रेखाएं, दो चुंबकीय रेखाएं एक दूसरे को विच्छेदित नहीं करती हैं, क्योंकि अगर हम कटान बिंदु पर स्पर्श रेखा खींचेंगे तो उस कटान बिंदु पर हमें चुंबकीय क्षेत्र की दो दिशाएं मिलेंगी और एक बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र की दो दिशाएं मिलना बेटा ये असंभव है, नामुमकिन है, इसलिए कभी भी दो चुंबकीय रेखाएं एक दूसरे को प्रतिच्छेदित नहीं करती हैं। आगे बच्चों हम लोग जानेंगे ऑर्स्टेड के एक्सपेरिमेंट को, विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव। बच्चों आज हम पढ़ पा रहे हैं तो ये सिर्फ और सिर्फ ऑर्स्टेड की देन है। ऑर्स्टेड बच्चों एक स्कूल के, डेनमार्क के स्कूल के एक बच्चों अध्यापक थे, जिन्होंने बेटा जी ये देखा कि अगर किसी तार में विद्युत धारा प्रवाहित हो रही है तो उस तार के पास अगर हम दिक् सूची को रखेंगे तो क्या होगी, ये विचलित होगी। हमने बच्चों दिक् सूची का विचलन कब देखा था, जब हमने इसको चुंबक के पास रखा था, क्योंकि भाई दो चुंबक हो गए, हमारा एक चुंबक तो है ही है, साथ ही साथ दिक् सूची भी छोटा चुंबक है, इसलिए क्या हो रहा है, बल लग रहा होगा। बच्चों उसी प्रकार से हम ये कह सकते हैं कि अगर दिक्सूची विचलित हो रही है, इसका मतलब क्या है भैया, इस तार के पास कोई क्या होगा, चुंबकीय क्षेत्र होगा। इस प्रकार से ऑर्स्टेड ने बताया कि यदि किसी तार में विद्युत धारा प्रवाहित की जाए तो उसके पास अगर हम कोई दिक्सूची रखेंगे तो वो क्या होगी, विचलित होगी। दिक्सूची का विचलित होना ये बताता है कि भाई जो तार है, जो धारावाही चालक तार है, उसके चारों ओर चुंबकीय क्षेत्र क्या हो गया, उत्पन्न हो गया है, और इसे ही हम कहते हैं विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव। बच्चों ऑर्स्टेड ने जो है ना कुछ एक्सपेरिमेंट्स किए और उन्होंने एक्सपेरिमेंट्स के आधार पर जो है कुछ निष्कर्ष दिए, कुछ रिजल्ट दिए। तो पहले तो एक्सपेरिमेंट देख लेते हैं। सबसे पहले तो उन्होंने ये देखा कि अगर हमारे तार में कोई धारा प्रवाहित नहीं हो रही है तो फिर ये जो सुई है वो विचलित नहीं होगी, यानी कि अगर किसी तार में विद्युत धारा नहीं है तो उसके पास कोई चुंबकीय क्षेत्र नहीं है। बच्चों दूसरी चीज, अगर तार में जो है विद्युत धारा है तो ही सुई विचलित होगी, यानी कि धारावाही चालक तार के चारों ओर चुंबकीय क्षेत्र होता है। दूसरी चीज उन्होंने देखी कि यदि हम धारा की दिशा को चेंज कर दें, यदि विद्युत धारा की दिशा को चेंज कर दिया जाए तो भाई जो चुंबकीय क्षेत्र की जो दिशा है वो भी बदल जाती है। बेटा इस बात को उन्होंने इसलिए देखा, इसलिए बताया क्योंकि उन्होंने देखा कि जैसे ही हमने जो है बैटरी को चेंज किया, देखो आप, आप देख पा रहे हो तो इस डायग्राम में जो धारा की दिशा है वो ऐसे है, इसमें क्या है, धारा की दिशा ऐसे है, तो आप देख पा रहे होंगे कि दोनों में ही क्या हो रहा है, चुंबकीय सुई के जो विचलन की दिशा है वो बदल जा रही है। यानी कि बच्चों जो हमारा चुंबकीय क्षेत्र है, जो उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र है, इसकी दिशा किस पर डिपेंड करती है, इसकी दिशा निर्भर करती है विद्युत धारा पर। साथ ही साथ मैंने आपको एग्जाम्पल बताया था कि भाई पापा के पास अगर ज्यादा पैसा होगा तो हमारे पास भी ज्यादा पैसा होगा। मुकेश अंबानी पैसे वाला है इसीलिए तो अनंत अंबानी पैसे वाला है, है ना।
उसी प्रकार से बच्चों इस चुंबकीय क्षेत्र का पापा कौन है? विद्युत धारा। यानी कि बच्चों इस बेटा बी का मतलब क्या होता है? चुंबकीय क्षेत्र, और बेटा आई का मतलब क्या है? विद्युत धारा। यानी कि जितनी ज्यादा विद्युत धारा होगी उतना ज्यादा चुंबकीय क्षेत्र भी होगा। आगे बढ़ेंगे बच्चों, नेक्स्ट, सीधे चालक तार में चुंबकीय क्षेत्र कैसे उत्पन्न होता है या फिर कैसे चुंबकीय रेखाएं उसके चारों ओर होती हैं। तो बच्चों हमने पाया कि जो सीधा चालक तार होता है उसके चारों ओर जो चुंबकीय रेखाएं हैं वो संकेंद्रीय वृत्त के रूप में होती हैं। चालक के पास देखो वृत्त छोटे छोटे हैं, चालक से दूर जाने पर वृत्तों का आकार बढ़ रहा है, इसका मतलब कि चुंबकीय क्षेत्र घटता जाता है जब हम चालक से दूर जाते हैं। फिर हमने बेटा जी देखा कि यार जो चुंबकीय क्षेत्र है इसकी दिशा हम कैसे ज्ञात करें। तो चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को ज्ञात करने के लिए बेटा हम इस्तेमाल करते हैं मैक्सवेल का दाहिने हाथ के अंगूठे का नियम या मैक्सवेल का दक्षिण हस्त अंगुष्ठ नियम। दाहिने हाथ के अंगूठे का नियम क्या है? यदि हम लोग जो है सीधे चालक तार को इस प्रकार से पकड़ें कि विद्युत धारा की दिशा में अंगूठा हो तो चालक के चारों ओर लिपटी उंगलियां, बेटा देखो जो ये उंगलियां हैं ना, लिपटी उंगलियों की जो दिशा होगी वही क्या होगी? चुंबकीय क्षेत्र की बच्चों दिशा होगी। आगे बढ़ेंगे, फिर हमने देखा कि अगर हम किसी तार को मोड़ दें यानी कि वृत्ताकार अगर हम तार बना दें तो उसके पास कैसा चुंबकीय क्षेत्र होगा या कैसे रेखाएं होंगी। तो हमने एक चीज नोटिस करी कि जो हमारा धारावाही लूप है, इसको लूप भी बोल सकते हैं, पाश भी बोल सकते हैं। तो बेटा जो वृत्ताकार जो ये धारावाही पाश है इसमें हमने देखा कि जो चुंबकीय क्षेत्र की जो अगर हमने अगर हम रेखाओं को ध्यान से देखें तो ये देखो रेखाएं जो है वो केंद्र पर क्या है, बिल्कुल सीधे होती जा रही हैं। इसका बेटा मतलब क्या है कि जो हमारा धारावाही लूप में जो चुंबकीय क्षेत्र होगा वो बेटा केंद्र पर क्या होगा, एक समान चुंबकीय क्षेत्र होगा। तभी तो हमें क्या मिल रही है, केंद्र पर समानांतर चुंबकीय रेखाएं मिल रही हैं। और इस तार का जो प्रत्येक बिंदु है वो कैसा व्यवहार कर रहा होगा, इस तार का प्रत्येक बिंदु सीधे चालक, सीधे धारावाही चालक की तरह व्यवहार करता है। और आप इस तार का जो प्रत्येक बिंदु है अगर आपको वहां पर चुंबकीय क्षेत्र की दिशा ज्ञात करनी है तो आप दाहिने हाथ के अंगूठे के नियम से ज्ञात कर सकते हैं। आगे बढ़ेंगे बच्चों, परिनालिका। अब हमने क्या किया, बहुत सारे फेरे लगा दिए तार के ना। तो अगर हम तार को किसी जो है खोखले बेलनाकार कार्ड के कार्डबोर्ड के ऊपर अगर हम क्या करें, तार के ढेर सारे फेरे लगा दें तो बच्चों वो आकृति क्या कहलाती है, परिनालिका कहलाती है। और अगर हम इसी परिनालिका में क्या करें बेटा, विद्युत धारा को प्रवाहित कर दें तो हम क्या पाएंगे कि इसके भी इसके चारों ओर चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हो जाता है। अगर आप इस धारावाही परिनालिका के चारों ओर उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र को ध्यान से देखो तो आप पाओगे कि यार जो रेखाएं हैं वो एक सिरे से निकल रही हैं, दूसरे सिरे में प्रवेश कर रही हैं।
ऐसा ही कुछ हमने छड़ चुंबक में देखा था। इस प्रकार से बच्चों हम कह सकते हैं कि धारावाही परिनालिका के चारों ओर जो उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र है वो छड़ चुंबक की तरह होता है, या कह सकते हैं धारावाही परिनालिका छड़ चुंबक की तरह व्यवहार करती है। अब बच्चों हमें अगर धारावाही परिनालिका के इस्तेमाल करके विद्युत चुंबक बनाना हो तो हम क्या करेंगे, धारावाही परिनालिका के क्रोड में क्या करेंगे बेटा जी, हम लोग जो है नरम लोहा रख देंगे। बेटा क्या रखेंगे, नरम लोहा रख देंगे। नरम लोहा क्यों रखते हैं बच्चों, क्योंकि जो नरम लोहा है वो क्या करेगा, जैसे ही तुमने विद्युत धारा को प्रवाहित करा, वह जैसे ही तार के चारों ओर चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हुआ, ये नरम लोहा क्या करेगा, उस चुंबकीय क्षेत्र के गुण को ग्रहण कर लेगा, खुद भी चुंबक बन जाएगा और इस प्रकार से हमें क्या बेटा जी मिल जाएगा, एक शक्तिशाली चुंबक मिल जाएगा। तो बेटा जी विद्युत चुंबक बनाने के लिए हम क्या करते हैं, धारावाही परिनालिका के क्रोड में नरम लोहे का इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि नरम लोहा चुंबकीय क्षेत्र का जो गुण है उसको जल्दी से ग्रहण करता है और जल्दी से ही त्याग देता है। बच्चों अब हम बात करने वाले हैं धारावाही चालक पर लगने वाला बल, यानी कि अगर हम किसी जो है देखो हमारे पास क्या ये धारावाही जो है चालक है, हमने इसको कहाँ पे रखा हुआ है, एक चुंबक के पास रखा हुआ है। अगर हम देखें तो बेटा देखो ये तो चुंबक है, ये तो नाल चुंबक है ही है। अगर आप ध्यान से देख पा रहे हो तो जैसे ही आपने विद्युत धारा को प्रवाहित किया और ऑर्स्टेड के अनुसार इस बेटा जी जो ये हमारा धारावाही चालक है इसके चारों ओर ही बच्चों क्या होगा, चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हो गया होगा। बच्चों हम कह सकते हैं कि ये भाई बहुत ही छोटा सा, बहुत ही छोटा सा क्या बन चुका है बच्चों, विद्युत चुंबक बन चुका है। क्या बन चुका है, बहुत ही छोटा सा विद्युत चुंबक बन चुका है। और ये तो ऑलरेडी चुंबक है ही है। मैंने आपको पहले ही बताया था कि चुंबक चुंबक क्या करेंगे, एक दूसरे के ऊपर बल लगाएंगे, या आकर्षण बल भी हो सकता है, प्रतिकर्षण बल भी हो सकता है। अब जो ये धारावाही चालक पर लगने वाला बेटा बल है ये कुछ कुछ बातों पर निर्भर करता है। बच्चों याद रखना, धारावाही चालक पर बेटा जो लगने वाला बल होता है वो विद्युत धारा, चुंबकीय क्षेत्र, चालक की लंबाई और बेटा थीटा। थीटा क्या है बेटा, आई और बी के बीच का एंगल, यानी कि आपने इस धारावाही चालक को कैसे रखा हुआ है ना, किस प्रकार रखा हुआ है, इस बात पर भी निर्भर करता है। भाई आपने जो है चालक को सीधा सीधा रख दिया, ऐसे लिटा के रखा हुआ है या फिर ऐसे रखा हुआ है, तो बच्चों ये जो है इस बात पर भी निर्भर करेगा कि आपने जो है चालक को रखा कैसे हुआ है चुंबकीय क्षेत्र में। तो बेटा फॉर्मूला होता है F बराबर I B L sine theta. याद रखना बच्चों, जो ये बल है इस बेटा बल की जो दिशा है वो किस बात पर निर्भर करेगी बेटा, बल की जो दिशा है वो निर्भर करती है विद्युत धारा और चुंबकीय क्षेत्र पर। अगर आप विद्युत धारा की दिशा को बदल दोगे तो भी बच्चों क्या होगा, बल की दिशा बदल जाएगी। चुंबकीय क्षेत्र की दिशा बदलोगे तब भी क्या होगा, बल की दिशा बदल जाएगी। बच्चों याद रखना, जब आपका थीटा क्या होगा, जब थीटा ज़ीरो होता है तो बेटा जो ये बल है वो क्या होगा, मिनिमम लगेगा। जब थीटा बेटा क्या होता है, 90 डिग्री होता है, तब ये फोर्स बच्चों क्या लगता है, मैक्सिमम लगता है, अधिकतम लगता है। आगे बढ़ेंगे, अब हमें पता है कि बल क्या है, सदिश राशि है। अब इस बल की दिशा हम कैसे ज्ञात करें, तो बच्चों बल की दिशा को हम ज्ञात करते हैं फ्लेमिंग के बाएं हाथ के नियम से। फ्लेमिंग के बाएं हाथ के नियम के अनुसार बाएं हाथ की तर्जनी, मध्यमा, अंगूठा तीनों को इस प्रकार रखना है कि तीनों क्या हो, परस्पर लंबवत हो। यदि हम तर्जनी को रखें चुंबकीय क्षेत्र की दिशा में, मध्यमा को रखें जो है विद्युत धारा की दिशा में, तो अंगूठा क्या बताएगा, चालक पर लगने वाले बल की दिशा को बताएगा। अब इसी कॉन्सेप्ट का इस्तेमाल हम लोग करने वाले हैं विद्युत मोटर में। तो विद्युत बेटा मोटर एक ऐसी युक्ति है जो क्या करती है, जो विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलती है। और बच्चों इसका जो सिद्धांत है वो क्या है, सिद्धांत बेटा जी वही जो अभी हम पीछे पढ़ के आए हैं, है ना बेटा, यही सिद्धांत है। हम लोग क्या करने वाले हैं, हम लोग बेटा जी एक आयताकार कुंडली लेंगे, उस आयताकार कुंडली को रखेंगे बच्चों शक्तिशाली चुंबकीय क्षेत्र में, और इस कुंडली में क्या करेंगे, विद्युत धारा प्रवाहित करेंगे। जैसे ही विद्युत धारा प्रवाहित होगी वैसे ही बच्चों क्या होगा, जो ये धारावाही कुंडली है क्या ये छोटा सा विद्युत चुंबक नहीं बन जाएगी? यानी बच्चों अब जो हमारी कुंडली है उस पर क्या होगा, बल लग रहा होगा। बच्चों चूंकि हमने आयताकार कुंडली ली है तो बेटा जी असल में होता यह है कि जो कुंडली की एक भुजा है उस पर बल लग रहा होता है ऊपर की ओर, दूसरी भुजा पर बल लग रहा होता है नीचे की ओर। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि जैसे ही धारावाही आयताकार कुंडली को चुंबकीय क्षेत्र में रखते हैं वैसे ही कुंडली की जो भुजाएं हैं उस पर एक बलयुग्म काम करता है। दो बल काम कर रहे हैं, एक भुजा पर बल लग रहा है ऊपर, एक भुजा पर बल लग रहा है नीचे, और इस प्रकार बच्चों हमारी जो कुंडली है वो अपने अक्ष पर घूमना शुरू कर देती है। बच्चों याद रखना, विद्युत मोटर में हम इस्तेमाल करते हैं बेटा जी किसका, विभक्त वलय का इस्तेमाल करते हैं। बच्चों विभक्त वलय का इस्तेमाल करने से होता यह है कि बेटा कुंडली में धारा की दिशा इस प्रकार से बनी रहती है कि सदैव एक भुजा पर बल लगता है ऊपर, एक भुजा पे बल लगता है नीचे, यानी कि आधे चक्कर के बाद क्या होगा, विभक्त वलय अपनी जगह को चेंज कर लेते हैं और बच्चों सदैव कुंडली की भुजाओं पर बल इस प्रकार लगता है कि वो कंप्लीट एक चक्कर कर लेती है, एक वो जो पूरा चक्कर है कुंडली वो कंप्लीट कर लेती है। और बेटा याद रखना जो बल की दिशा है वो हम ज्ञात करते हैं फ्लेमिंग के बाएं हाथ के नियम से, यानी कि विद्युत मोटर में हम लोग जो बल की दिशा ज्ञात करेंगे वो फ्लेमिंग के बाएं हाथ के नियम से करेंगे। आगे बढ़ेंगे बच्चों, नेक्स्ट है वैद्युत चुंबकीय प्रेरण। तो बच्चों वैद्युत चुंबकीय प्रेरण का जो सिद्धांत है उसको फेराडे ने प्रतिपादित किया था। बेटा फेराडे क्या थे, एक वैज्ञानिक थे।
बच्चों, फराडे ने देखा कि यदि हम चालक और चुंबक के मध्य आपेक्षिक गति करवाएं तो इससे क्या होगा, इससे जो हमारा चालक है उसमें क्या होगा, एक धारा उत्पन्न हो जाएगी, प्रेरित हो जाएगी। इस घटना को हम कहते हैं वैद्युत चुंबकीय प्रेरण। और बच्चों इसी सिद्धांत का हम लोग इस्तेमाल करते हैं धारा को उत्पादित करने में, धारा को उत्पन्न करने में। याद रखिएगा बच्चों, हमारे पास विद्युत धारा दो प्रकार की है, एक है एसी और एक है डीसी। बच्चों एसी करंट कैसी है, अलाउ टू चेंज, यानी कि प्रत्येक आधे चक्कर के बाद अपनी जो दिशा है, जो मान है, उसमें परिवर्तन हो जाता है। जो डीसी करंट है बेटा, ये क्या है, do not allow to change, यानी कि बेटा अब आ, इसमें जो है आ, जो दिशा है वो बदलती नहीं है। बेटा इसे हम एक दिशिक धारा भी कहते हैं। याद रखना बच्चों, एसी खतरनाक होती है क्योंकि इसका उत्पादन हम लोग तैंतीस हजार वोल्टेज तक कर सकते हैं। डीसी बच्चों जो है बहुत ही जो है खतरनाक नहीं होती है क्योंकि इसका उत्पादन हम लोग कम वोल्टेज पर करते हैं। याद रखना एसी का जो इस्तेमाल है बच्चों वो हमारे घरों में, जैसे कि जितने भी उपकरण हैं, एसी, फ्रिज, कूलर, पंखा, हमारे घरों में बच्चों एसी करंट आ रही है। और जो डीसी करंट है उसका हम लोग इस्तेमाल करते हैं लैपटॉप में, वाहनों में। याद रखना बच्चों, जो एसी करंट है, है ना, हमारे भारतवर्ष में जो करंट आ रही है उसका बेटा 220 वोल्टेज की विद्युत धारा आ रही बेटा 50 हर्ट्ज आवृत्ति वाली जो है प्रत्यावर्ती धारा आ रही है। आगे बढ़ेंगे बच्चों, अब जो ये हमारी प्रेरित धारा है, जो वैद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पे हमने देखा, उस धारा की दिशा को हम कैसे ज्ञात करेंगे? तो धारा की दिशा को हम ज्ञात करते हैं फ्लेमिंग के दाहिने हाथ के नियम से। ये दाहिने हाथ का नियम क्या है? दाहिने हाथ की तर्जनी मध्यमा अंगूठे को इस प्रकार रखो कि तर्जनी बेटा कहाँ हो, चुंबकीय क्षेत्र की दिशा में हो, अंगूठा कहाँ हो, चालक की गति की दिशा में हो। तो बेटा मध्यमा क्या बताएगी, प्रेरित धारा की दिशा बताएगी। और इसका ही इस्तेमाल हम लोग करते हैं विद्युत जनित्र में प्रेरित धारा की दिशा को ज्ञात करने में। बेटा विद्युत जनित्र क्या है? एक ऐसी युक्ति जो क्या करती है, यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलती है। बच्चों यहाँ पर हम लोग क्या कर रहे हैं, वैद्युत चुंबकीय प्रेरण का सिद्धांत लगा रहे हैं। यानी कि जो विद्युत जनित्र है बेटा वो किस सिद्धांत पे काम करता है, वैद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पे काम करता है। हम लोग बच्चों करते क्या है, आयताकार कुंडली को शक्तिशाली चुंबकीय क्षेत्र में रखकर क्या करते हैं, घुमाते हैं इसको, जिससे बच्चों क्या हो रहा है, जिससे हो ये रहा है कि जो हमारी चुंबकीय क्षेत्र है, चुंबकीय क्षेत्र में परिवर्तन हो रहा है, जिसकी वजह से इस जो हमारी कुंडली है इसमें धारा उत्पन्न हो जाती है। याद रखना बच्चों, दो धाराएं थी, प्रत्यावर्ती धारा और दिष्ट धारा। प्रत्यावर्ती धारा जनित्र में बच्चों क्या लगे रहते हैं, प्रत्यावर्ती धारा जनित्र में बच्चों सर्पी वलय लगे रहते हैं। इस बात को आपको याद रखना है कि इसमें क्या लगे रहेंगे, सर्पी वलय लगे रहेंगे। बेटा जो हमारी दिष्ट धारा जनित्र है उसमें बच्चों क्या होते हैं, विभक्त वलय लगे होते हैं।
देखो बेटा जो सर्पी वलय है ये क्या होंगे, आधे चक्कर के बाद जैसे कुंडली घूमेगी वैसे ये खुद भी घूम जाएंगे। और इस प्रकार जो हमें बाहर जो सर्किट है, जो ये हमें बाहर करंट मिल रही होगी, ये भी अप-, प्रत्येक आधे चक्कर के बाद बच्चों क्या होगा, उत्पन्न धारा की जो दिशा है बच्चों वो भी क्या होगी, चेंज होगी, है ना। पहले आधे चक्कर में हो सकता है धनात्मक मिले, फिर आधे चक्कर में क्या होगा, दूसरे हमें ऋणात्मक दिशा जो है धारा मिल रही है। यानी कि बच्चों क्या होगा, यानी कि जैसे ही हमने सर्पी वलय लगाए तो सर्पी वलय क्या हो रहे हैं, कुंडली के घूमने के साथ घूम जा रहे हैं। और इस प्रकार जो हमें विद्युत धारा मिल रही है वो क्या कर रही है, प्रत्येक आधे चक्कर के बाद अपनी दिशा में परिवर्तन करती हुई मिल रही है, इसलिए बच्चों हमें प्रत्यावर्ती धारा मिल जाती है। अगर हम बात करें दिष्ट धारा जनित्र की, तो इसमें बच्चों क्या लगे हैं, विभक्त वलय लगे हुए हैं। बच्चों जैसे ही कुंडली अपना आधा चक्कर कंप्लीट करती है वैसे ही विभक्त वलय क्या करते हैं बच्चों, अपना जो संबंध है वो क्या करेंगे, चेंज कर लेंगे। यानी बेटा विभक्त वलय भी अपनी पोजीशन को चेंज कर लेते हैं। और इस प्रकार से जो बाहरी सर्किट है इन्होंने अपनी दिशा को बेटा ऑलरेडी चेंज कर लिया, तो जो बाहरी सर्किट में हमें प्रेरित धारा मिल रही है वो बेटा जी हमें दिशा परिवर्तित हुई नहीं मिलती है, है ना। तो बेटा जी हमें एक ही दिशा वाली धारा मिल जाती है और बच्चे इस प्रकार से हमें दिष्ट धारा जो है प्राप्त हो जाती है। तो याद रखिएगा कि दिष्ट धारा को हम लोग शुष्क सेल या बैटरी इनसे ही प्राप्त होती है और दिष्ट धारा जनित्र से भी हम लोग प्राप्त कर लेते हैं। तो बच्चों यही हमारे चैप्टर में था, इतने सारे कॉन्सेप्ट है और बच्चों हमने सारे कॉन्सेप्ट को सीख लिया है। तो मिलते हैं आपसे अपनी अगली क्लास में, और याद रखना इस चैप्टर का जो टेस्ट है वो डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, तो फटाफट से जाकर के टेस्ट दो जाकर के, जिससे आपको पता चल जाए कि क्या आपको ये चैप्टर सच में आ गया है।